हेलो फ्रेंड, सभी दोस्तों का welcome है आपके अपने यूट्यूब channel पे। और आज संडे का दिन है, हाजिर है आपके लिए एक और वीडियो। तो आज की वीडियो में आपको कुछ प्लांट मैं दिखाऊंगा जिनकी ज़्यादा केयर नहीं करनी पड़ती है और विंटर सीजन के सबसे फेवरेट प्लांट है। अगर वो आप अपने टेरेस गार्डन पे लगाते हैं तो खूबसूरत आपको फ्लावर मिलेंगे और जिनकी केयर भी कुछ ज़्यादा नहीं करनी है। तो ज़्यादा आपका टाइम ना लेते हुए सबसे पहले चलते हैं प्लांट के तरफ। उससे पहले आप अगर हमारे channel पर नए आए हैं तो इसे subscribe करें और बेल आइकन ऑन करें, क्योंकि हमारे channel पर नर्सरी से रिलेटेड ज़्यादा वीडियो मिलती है। तो चलते हैं अपने प्लांट के तरफ, वहीं आपको सारी जानकारी। तो दोस्तों इस लिस्ट में सबसे नंबर वन पे है ये कैलेंडुला। तो दोस्तों ये दो कलरों में आता है, तो आप देख सकते हैं एक डबल पेटल होता है और एक सिंगल पेटल होते हैं। तो आप उस चीज़ का ध्यान रखिए। और काफ़ी खूबसूरत प्लांट है और दोस्तों इसकी कोई ज़्यादा केयर भी नहीं करनी है, बस आपको ध्यान ये रखना है इसे मिट्टी के गमले में लगाना है। जो गमले का साइज़ भी ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए, पाँच इंची का गमला इसके लिए बहुत है। बस आप पाँच इंची के गमले में इसको लगाइए और लगाने से पहले आप अपनी जो मिट्टी है उसमें गोबर की खाद आप पे हो या बर्मी कंपोस्ट हो डाल के और इस प्लांट को लगा दीजिए। ये प्लांट आपके पूरे विंटर सीजन चलेगा, लास्ट अप्रैल तक ये आपका प्लांट टिका रहेगा। और अगर इसे आप संभाल के रखते हैं तो आपका ये नेक्स्ट सीजन में भी प्लांट बच जाएगा। ज़्यादातर ये प्लांट गर्मियों में नहीं बर्दाश्त कर पाते हैं तो ये ख़त्म हो जाते हैं। तो आपका इन चीज़ का ध्यान रखना और इसे सरसों की खली हर पंद्रह दिन में एक बार आपको दे देनी है, तो ये आपके प्लांट बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करेंगे। तो लिस्ट में सबसे नंबर वन पे है कैलेंडुला। तो आपके इतना टाइम नहीं आपको मिल पाता कि आप अपने प्लांट की केयर कर पाए, तो उस लिस्ट में कैलेंडुला को ज़रूर शामिल कीजिए, आपका गार्डन बहुत अच्छा लगेगा। तो दोस्तों दूसरे नंबर पे हमने रखा है डहेलिया को। तो आप डहेलिया देख सकते हैं, ये कई कलरों में आता है और काफ़ी खूबसूरत कलरों में आता है। तो दोस्तों डहेलिया का प्लांट आप नर्सरी से बाय कर सकते हैं, जिसके रेट तीस रुपये प्लांट है, बहुत ही सस्ता प्लांट है, तीस रुपये आपको प्लांट मिल जाएगा और इसमें कई कलर आपको मिल जाते हैं। तो आप इसको भी बाय नर्सरी से कर सकते हैं। इसकी भी केयर कोई ज़्यादा नहीं करनी है, बस आपको इसको दस इंच के गमले में लगा देना है। और लगाने से पहले वही है कि आप अपनी मिट्टी में अच्छे से खाद को एक बार मिला के इसे लगा दीजिए और फिर हर पंद्रह दिन पे इसको डीएपी के दो से चार दाने आप डालते रहें, तो आपका ये विंटर सीजन बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करेगा और लास्ट अप्रैल तक आपका ये प्लांट कहीं नहीं जाने वाला है। लास्ट में आप इस गमले को उठा के छाए वाली जगह रखें ताकि बरसात में दोबारा से ये प्लांट ग्रो हो सके। तो दोस्तों मेरी वीडियो आपको कैसी लगी इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें।
तो फ्रेंड, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि हमारे channel को subscribe ज़रूर कीजिए। हमारे सब्सक्राइबर बहुत ही कम है, तो प्लीज़ आप वीडियो देखने के बाद इसको subscribe ज़रूर कर दीजिए और बेल आइकन ऑन कर दीजिए। और लास्ट में आपको ये अच्छी अच्छी वीडियो जो आपको दिख रही है, आप इनको भी देख सकते हैं। तो फिर मिलेंगे आपको जल्द ही।